मुख्य मंत्री और विपक्ष के नेता देवेंद्र फर्णविज जी ने गोशना की थी कि दिवाली के बाद पठाके फोड़ेंगे हमें लगता है कि पठाके भीग गया और आवाज नहीं कर पाए एक माहौल खड़ा किया गया कि नवाब मलिक के बंबलास के आरोपियों से संबंध है में देवेंद्र जी आप 1999 में इस शहर में शाहिद पहली बार आए विदाइक बन के और 62 साल के जीवन में इस शहर में आप से पहले दिवंगत मुंडे साहब भी नेता थे जो दावूद से लोगों को जोड़ते रहे हम जब मंतरी थे उस वक भी दावूद को लेकर मुंडे साहब के बहुत सारे भाशन विदान सभा में होते रहे लेकिन इस 62 साल के जीवन में या लोग प्रतिनिदी बनने के 26 साला जीवन में इस तरह के आरोप कवीव पे हम पर कोई लगा नहीं पाया आज एक जगा को लेके आपने कुछ कागजाद लोगों के सामने रखे कि देड़ लाग फुट जमीन ये कवडी मौल माफिया के जरिये हमने खरी दी हमें लगता है आपके जो मुखविर हैं आपके जानकारी देने वाले हमें लगता है वो कच्छे खिलाडी है आप कहते तो मही सारा कागजाद आपको दे देता और भी कागजाद आपको उपलब करा देता लेकिन आपने अंडर वर्ल्ड का खेल सुरू किया है आज तो सारी चीज़े मैं बोलूँगा नहीं लेकिन कल सुबे 10 बजे देवेंद्र जी का अंडर वर्ल्ड का क्या खेल है इस महाराष्ट में और देवेंद्र जी ने मुख्य मंतरी रहते हुए किस तरह से अंडर वर्ल की जरिये फूरे शहर को हॉस्टेज बना रखाता कल सुबे 10 बजे उसकी जानकारी देंगे लेकिन आरोप लगाया गया कि हमने देड़ लाग फुट जमीन खरीद ली कौडी मोल में देवेंद्र जी ने कहा कि जाली किरायदार उसमें बनाए गए आप सभी जाकर देख लें वो देड़ लाग फुट जमीन पर एक मदीनतुल आमान नाम की कौपरेटिव हासिंग सोसाइटी है जो 1984 में वहां इमारत बनी गोवाला कंपाउंड के नाम से जानी जाती है जिसमें मुनीरा पटेल ने रसी वाला को डेवलेप्मेंट राइड देके वहां पे 140 से 1500 मकान बना कर आम लोगों को बेचे आज भी वो सोसाइटी महां पर आए उसके पीछे जो जमीन है उस पे बड़े पैमाने पे जुगी जुपडी है और हमारा एक गोडाउन वहां पे है जिसकी सॉलिडस इन्वेस्मेंट कंपनी की वो लीस पर जो मुनीरा है उनसे वो लीस पर थी तीस साल पहले से और आगे हमारी उसी प्रॉपर्टी में चार दुकाने थी आप कह रहे हो के फेक टेनेंसी क्रियेट की गई बहुत सारे पत्रकार होंगे जब 1996 में सीवसेना भरती जन्ता पार्टी की सरकार थी और हमें लगता है शायद 9 नवंबर कही वो दिन था और महराश में एक चाउकाने वाला नतीज़ा आया था जब नवाब मलेक शीवसेना भरती जन्ता पार्टी की सरकार में पहली बार उप चुनाओ जीता था और उस चुनाओ का कार्याले उसी गोव वाली बिल्डिंग में था और जश्न भी वही मनाए गया था 96 के आप जाकर मेरे कार्याले के चुनाओ के डॉक्यूमेंट निकाल लेंगे तो वहीं से हमने चुनाओ लड़ा था हम किरायदार वहाँ पे थे जो मुनीरा फलंबर है उन्होंने वहाँ पे जोपड़ पट्टी थी मदीन तुल आमाद नाम की सोसाइटी थी और उन्होंने हमसे संपर किया कि हम आपके पास जो गोडाउन है उसकी ओनर्शिप हम या पूरी ओनर्शिप देना चाहते है हमने उनसे ओनर्शिप ली उनका जो पावर अटॉर्णी था सलीम पटेल उससे हमने रजिस्ट्री की वो सारे कागजाद उपलब्ध है किरायदार के नाते उससे में जो स्टेम डूटी थी जो कीमत थी हमने आदा की वो सरकारी दस्थावेज में उपलब्ध हैं हमने मालकीन से ली अगर वो किसी को कहती है कि ये मेरा पावर अटॉर्णी है उससे आप पूरा आपका जो भी वैवार है वो पूरा कर लो तो हमने वो पूरा करने का काम किया दिवन्दर जी ने बड़ा जड़ा कि बम बलास का उल्ले करने का काम किया सरदार वली खान का उल्ले करने का काम किया साहिद दिवैंदर जी को उनके मुख्बिर बता नहीं पाए कि उसी गोवाला कंपाउंड में सरदार वली खान का आज भी गर है पिछले सत्तर सालों से उसी गोवाला कंपाउंड में सरदार वली खान के जो पिता जी थे वो गोवाला परिवार के एक वाच्मेन की तरह वहाँ पर काम करते थे और जब हमने संपत्ति गोव अल्या परिवार से ली तो तीन सो मिटर पे सरदार वली खान ने अपना नाम चड़ा लिया था जब प्रॉपट्टी को हम रेजिस्टर करने गए ये बाते सामने आई और हमने तीन सो मिटर का पैसा देकर उन्होंने जो अपना राइट क्रियेट किया था वो उनसे सरंडर करने का काम किया आज भी वो हमारे घर के पीछे ही दो प्रॉपट्टी पीछे वो सारी जगा है जो गोडाउन है वो भी हमारे वहाँ पर है जो आगे इमारत है उसमें भी जो चार दुकाने उस समय हमारी थी वो भी है आज महाँ पे किराए पे लगाई हुई है जो प्रॉपट्टी ली तो आगे जो गोडा बिल्डिंग है जिसमें चार दुकाने आठ दुकाने नीचे आठ घर उपर ये सारी समपत्ती उस समय हमारी हुई उसमें बाद में एक बियर बार था मुसलमान होने के नाते समाज का दबा होने लगा कि आपके समपत्ती में बियर बार है वो बियर बार को भी ज़्यादा पैसा दे के हमने सरंडर करवाने का काम किया और किसी भी तरह से कोई अंडर वर्ल के दबाओं में या किसी बंबलस के आरूपी से ये पपट्टी हमने करीदी नहीं ये पूरी तरह से हम किरायदार थे जो जगा की मालकिन थी वो चाह रही थी कि आप ये मालकी हक लेलो और हमने उनसे लिया जो खान फैमिली थी पठान फैमिली जो वहां के वाच्मेन थे उन्होंने अपना साधवारा पे नाम चड़वा लिया था उसे शरंडर करने के लिए उन्हें पैसा देने का काम किया और ये सच्चाई को देवेंद्र जी ने राई का परवद बनाने की कोशिस की जो वेक्ती 62 साला जीवन में इस शहर में कभी भी आरोप नहीं लग पाया कि किसी अंडर वर्ल्ड से नवाम मलिक के कनेक्शन रहे हैं रिष्टे रहे हैं आप कह रहे हैं कि आप जो भी एजनसी है उसके सामने जाएंगी जाएए हम तैयार है हमें लगता है कि जूट का आडंबर खड़ा कर देने से किसी की प्रतिमा मलिन हो जाएगी तो हमें लगता है देवेंद्र जी आपकी गलत फहमी है जो कुछ है सारे दस्तावेज रजिस्ट्री आफिस में है कंपनी का जो भी डिपार्टमेंट है वहाँ पे सारे कागजात हैं जो पैसे का लेन देन हुआ उसकी स्टेम ड्यूटी हमने भरी है यह कह देना कि 20 रुपया फुट में लिया हमें लगता है जूट बोलो तो तेरा ढंग से बोलो हमें लगता है जूट बोलकर नवाब मलीग जो पिछले साथ साल से आप से लड़ रहा था पहली बार आपने इस तरह का अरूप लगाया सरासर बेबुनियाद है ना नवाब मलीग के किसी अंडर वर्ल के लोगों से रिष्टे रहे ना नवाब मलीग ने कभी बंबलास के लोगों से कोई संपत्ति खरी नहीं दी हाँ वाच मेंन ने अपना नाम उस पर चड़ा लिया था उस वाच मेंन से नाम निकालने के लिए उन्हें पैसे देने के काम किया यह सच्चाई है जहां तक सवाल है देवेंदर जी आपने अंडर वर्ल का खिल सुरू किया है तो आपको आज मैं कह रहा हूं कि प्रोजन बम मुंबई में गिराएगा और देश को बताएगा कि देवेंदर फणनेवीज किस तरह से अंडर वर्ल के जरिये पूरे शहर को हौस्टेज बनाए हुए थे किस तरह से एक अंडर वर्ल का सरगना जो विदेश में बैट कर इस शहर से उगाही करता था वो सरगना किस की लिए काम करता था वो अधिकारी किसका खास था और मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि आज जो मैंने कहा है वो पारी सारी बाते सामने हैं लेकिन कल सुबेद 10 बजे तक का इंतिजार कीजिए बम तो फुटा नहीं लेकिन हाइडरोजन बम कल सुबेद 10 बजे गिरे दाखवा मी कुटले ही गईर परकारे कुनाचा वर दबाव निर्मान करून कुटली ही संपत्ती गेतलेली नहीं कुटला ही अंडर वर्ल्ड चा मांसा कडून कुटला ही संपत्ती कवडी मोल गेतलेली नहीं भाडे करू अस्ताना मालकी हग साथी जे पैशे त्या मालकीन नी मांगीतले त्ये पैशे आमी दिले वाच्मेन नी स्वतासा नाव चडून गेतला होता त्या वाच्मेन ला नाव कालने साथी आमी पैशे दिलेले आहे याच्यात माज्या कुटला ही अंडर वल्ची, कुटला ही सक्वंबंद रहलेला नाही, मी कौडी मोल जमीन कुटे ही गेतलेली नाही या उलट या मुंबई शहरा मदे देवेंदर जी चे जवडची लोका फ्लोट हडब करने चे धन्दे कुटला अधिकारे चा माध्यमतुन करत होते आनि कुटला अंतर राष्ट्री डॉन जो विदेशात उन भारतत आला होता तो कुणा सड़ी काम करत होता या ची माहती उद्या सकाड़ी दावास्ता देव सर्दार खान जो है सर्दार वली खान या चे वडिल जी प्रोपर्टी गोवाले ची ये तैचे वाच्मेन होते भाड़ा वस्कूल करने चा ते कामकरत होते त्यांचा मूडे ते जे मालिक है ते तरस जाले होते त्या सर्दार नी साध बरे वर स्वताचा नाव चोड़ून गेतला वलता तीन से मिटर वर जेवा मलकीन नी हमाला विकल ते वा तैसा नाव रिफ्लेक्स जाले मूडे तैनला अमी पैशे दिलेले सत्ते परसिती है अनी सलिम पटेल या गोवा वाले चे पावर अब अटर्नी होते आनि जा मालक नी पावर अट और नी यांचा करून वेवार करून गया तेनी सांगीत ले मुड़े ये सगड़े वेवार मंजे भाड़े करूँ अस्ताना मालकी हग गेने सा काम हमी के ले ले सब्सक्राइब कर देख ले वहां पर 140 फ्लैड बने हुए है आप जाके देख ले वह मदिनेतुल आमान जो सोसाइटी है वो डीम कन्वेंस का मुकदमा डीडियार के कारेले में चला उन्हें हम कार आउट करके हमारी जो गोडाउन है उसका रस्ता छोड़के उन्हें हम मालकी हग पे देने के लिए तैयार थे मदिनुतुल आमान के जो सोसाइटी के लोग है वो जो गोड़ाउन हमारा है हमारी मालकी का है हमारा किराय का पहले था या जो आगे हमारी दुकाने है वो सब हमारी संपत्ति हैं इस तरह का उन्होंने विवात किया उसका भी ऑडर GDR के कार्यले से 2019 में ही हो गया है ये जमीन तीन लाग फुट नहीं इस जमीन पे अल्रेडी 140 मकान बने हुए है इस जमीन के अधिकान सिस्थे पे जुगी जोबडी में लोग रहते हैं उसमें जो गोड़ाउन का पोर्षन है या आगे की एक छोटी सी आठ दुकान, आठ मकान की इमारत है उतनी ही अभी चीजे है उसमें भी छे दुकाने हमारे पास हैं जो पहले से चार दुकानी थी बाद में एक शराब खाना हमने खाली करा के लिया उसके बाद दो किरायदार जो पहले मजले में रहते थे उन्होंने भी tenancy surrender की वो भी हम लोगों ने ली है और पूरे transparent तरीके से जो भी चीज़े हमने की तेकिन देवेंद्र जी कोई भी नेता आप सिधे बंबलास दाउद इस तरह से नाम जोड़के आप मेरी प्रतिमा मलीन करने का काम कर रहे हैं आपने कल भी पहले प्रेस conference में आपने कहा था कि नवाब मलीक के दामात के घर से गांजा वरामद हुआ मेरी बिटिया आपको कल नोटिस भेज रही है आरोप लगा के आप माफी नहीं मांगते उम्मीद करते हैं इस लड़ाई में आप माफी नहीं मांगेगे लड़ाई जारी रखेंगे आरोप लगा है समीम पटे नहीं में आपको कड़े द्या कि वाज सीवियाए कड़े द्या जे काई चोगशी है कुटले ही चोगशी ला मीं तयार आहे जे आज मी बोलतो ते सग्र जे घटना करम है ते तसस जालिल आए नहीं करतिल सीवियाए करतिल त्याना वाटटा था से में आपाकर को जानता नहीं ना मैं किसी गैंग वार बादे का किसका क्या रिस्ता है मैं नहीं जानता सलीम पटेल ऐसे पावर और अटोर नी जो गोवाले परीवार के थे उन्हों ने गोलाओ वाले परिवार के लोगों ने हमें उनके जरिये ही आप ये रजिस्ट्री करके लो मालकी हग किरायदार हम पहले से थे और मालकाना हग हमने लिया है जो एक कहानी रचने की काम की जा रही है हमें लगता है जांच कोई भी एजंसी कर ले हम किसी से डरने व जो हम बताएंगे शायद उसका इंतेजार देवेंदरी जी को होना चाहिए। जो हम बताएंगे शायद देवेंदरी जो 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 होना चाहिए। त्याचे गड़ून घर घेतला साड़े चार कोटी रुप हैसा। त्या काड़ा मदे ही बत मी छापूना ली के महम्मद यली खान याचे कड़ून नवा मलिक चा मुलानी घर खरीदी केलेला। त्या घर सगड़े काइदेशेर कारवाई करून त्या घर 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 घरीदी केला। पईशे दीले स्टेंडोटी बरला। आनि त्या काही लोका सांगत होते तो आतंगवादी है। आता त्याचे नवेद नावाचा पर्गा जो कांग्रेस्याँ युवकां चा अध्ध चोता, त्याची बहिन ही एक बैंक महादे काम करत होती, त्या लोका नी घर घर घ़्मानी घर घर हमी, नंतर चाड़ा मदे त्या मडर मदून त्यानला एक्विटल जाला आनी त्याचा कड़ों मी काई संपत्ती खरीदी केली नाही त्यांची मुल्गी जे बैंकेत काम करत होती नवेद नावाचा त्यान्सा मुल्गा त्यानी त्या काड़ा मदे जवड़ पास 12 वर्ष जी कीमत होती त्या द्याउन खरीदी केली त्या कुटले ही त्याचा वर अटेच्मेंट कि वा कुटले ही त्याचा वर असा काही नस्ता ना नुस्ता अंडर वलशी माजा संबन जोडन मला वाटते आता असा जोड़ाई सा असेल त्या इवाल दावुद कासकर चा घर कोकन पिए ज़नातला से शनातन से ज़नातला मंग सनातन चादाओच संबनें अधिंगावा किल अरोग फोत रातील जेकाई इंक्वारी करें आई तैनी करावा पन्नवामलिक धामनर नाई उध्याशकाडी हाइड्रोजन बॉम तैंक्यो झाल झाल